हाँ जी दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं DR Education के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, आप में से कई कैंडिडेट्स के बार बार यही कमेंट्स और मैसेजेस आ रहे हैं कि सर जब हम एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके delhi police driver का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर देते हैं, फाइनली सबमिट भी कर दिया, लेकिन जो एप्लीकेशन स्टेटस है यहाँ पे उसको हम चेक करते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है Contents Not Verified। तो क्या एसएससी ने हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो Reject कर दिया, या फिर जो हमने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट किया है तो सबमिट करने में, सबमिट होने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, या फिर जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म वो ढंग से सबमिट नहीं हुआ, ये डाउट है। और इसके अलावा यदि हमने कोई एप्लीकेशन फॉर्म भरने के टाइम पे गलती कर दी तो उसको कैसे सुधार सकते हैं और किस दिन हम उसको सुधार सकते हैं, ये सब कुछ आपका डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की जो रियल एंड ऑथेंटिक जो इन्फॉर्मेशन वो आगे भी आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। अब देखिए चलते हैं सबसे पहले एसएससी के एप्लीकेशन फॉर्म भरवाने के पैटर्न की तरफ। जब एसएससी कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाती है उसके बाद वो उसे कुछ दिन पेंडिंग में रखती है, वेरीफाई नहीं करती है। जब उसकी जांच पड़ताल कर लेती है अच्छे से, यानी जो आपने आपकी जर्नल इंफॉर्मेशन एप्लीकेशन फॉर्म भरने के टाइम पे फिल की है, अगर उनको वेरीफाई कर लेती है तो कुछ ही दिनों के बाद यहाँ पे जो एप्लीकेशन स्टेटस है वहाँ पे आपको मिलेगा एप्लीकेशन एक्सेप्टेड, या फिर जो आपका कंटेंट है वो वेरीफाई हो गया है, यानी Contents Are Verified, ये सब कुछ लिखा हुआ आपको यहाँ पे मिलेगा। देखिए सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन स्टेटस, यानी कंप्लीट तो हो चुका है लेकिन एसएससी के द्वारा जो आपका कंटेंट है वो वेरीफाई अभी तक नहीं हुआ है। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक पर्सन के लिए ही है, जो भी एप्लीकेशन फॉर्म अभी फिल कर रहा है उन सभी के पेंडिंग में है। जब इस एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट चली जाएगी यानी उनतीस तारीख के बाद धीरे धीरे ये अपडेशन बढ़ती जाएगी और आपके जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो एक्सेप्ट करती जाएगी एसएससी। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं जैसे फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड है, यहाँ पे अपलोडेड यानी अपलोड हो चुका है, लेकिन कंटेंट्स हैं वो वेरीफाई नहीं किए गए हैं एसएससी के द्वारा, यानी आपने जो फोटो गलत फिल की है, जो गलत अपलोड की है, सिग्नेचर गलत अपलोड किए हैं नहीं किए हैं, ये एसएससी ने अभी तक चेक नहीं किए हैं, तो एसएससी के द्वारा वेरीफाई नहीं किए गए हैं। इसके अलावा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी कंप्लीट हो चुका है, लेकिन एसएससी के द्वारा जो आपकी इन्फॉर्मेशन जो आपने फिल की है, जैसे किसी ने एलएमवी जो लाइसेंस है उसकी इशू डेट गलत फिल कर दी, आपने जो ड्राइविंग लाइसेंस नंबर है वो गलत फिल कर दिया, इसके अलावा टेंथ प्लस टू की जो इन्फॉर्मेशन गलत कर दी, तो जब ये सभी इन्फॉर्मेशन एसएससी वेरीफाई कर लेगी उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो एक्सेप्ट कर लेगी, तो यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन आ जाएगा। आपका जो एप्लीकेशन वेरीफाई हो गया है, एप्लीकेशन आपका एक्सेप्ट कर लिया है एसएससी ने, ये सब कुछ एप्लीकेशन स्टेटस में कुछ ही दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा। अभी आपको दो चीज़ों पे मुख्य ध्यान रखना है। एक तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो आपने आपकी जितनी भी जर्नल इंफॉर्मेशन एसएससी को दी है वो बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, बिल्कुल रियल एंड ऑथेंटिक होनी चाहिए। वो आपको कैसे पता चलेगा, तो देखिए यहाँ पे जब एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर देते हैं तो यहाँ पे प्रिंट वाला ऑप्शन आ रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सामने निकल करके आएगा, इस फॉर्म में निकल करके आता है ना। तो यहाँ पे जितनी भी आप इंफॉर्मेशन फिल कर चुके हैं वो आपके सामने आएंगी। अगर उसमें कोई भी इंफॉर्मेशन गलत है तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, 2 अगस्त को आपकी करेक्शन विंडो ओपन करेगा एसएससी, यानी एक ऐसी विंडो जिस पे सिर्फ करेक्शन फॉर्म आपके दोबारा से एडिट होंगे या मॉडिफाई होंगे। तो आप उस विंडो पे जाकर के, जो इसी प्रोफाइल पे ओपन होगी, ठीक है ना, तो आप यहाँ से जाकर के आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें करेक्शन कर पाएंगे। उसकी एसएससी फी भी अलग से चार्ज करेगी जो दो सौ रुपये रहेगा वन टाइम के लिए। अगर आप सेकंड टाइम करते तो पाँच सौ रुपये आपके लगेंगे। तो एक टाइम में ही, यानी वन टाइम में आपको वो बिल्कुल सही से दोबारा से फिल कर देना है। अगर आपकी कोई मिस्टेक हो भी गई हो, चाहे वो लाइसेंस को लेके हो, लाइसेंस की जो इशू डेट है, अदर लाइसेंस नंबर हो, या कोई भी इंफॉर्मेशन जो आपसे इनकरेक्ट फिल हो गई है तो उसको आप करेक्ट कर पाएंगे। 2 अगस्त 2022 को ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना है, आपकी प्रोफाइल ओपन करना है, वहां पे करेक्शन विंडो है वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जिन भी कैंडिडेट्स के एप्लीकेशन स्टेटस पे, ठीक है ना, ये जो आ रहा है कंटेंट्स नॉट वेरीफाइड, तो इसको लेकर के ज़्यादा तनाव नहीं पैदा करना है दिमाग में कि हमारा एप्लीकेशन फॉर्म Reject हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। एसएससी जैसे ही आपके एप्लीकेशन फॉर्म को वेरीफाई करेगी, उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस पे एप्लीकेशन एक्सेप्टेड या फिर कंटेंट्स आर वेरीफाइड, ये ऑप्शंस आपके देखने को मिल जाएंगे कुछ ही दिनों में, ठीक है। तो उसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान देना है कि हमने जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम जितनी भी जनरल इन्फॉर्मेशन दी हमारे बारे में वो बिल्कुल ठीक है। उसके अलावा दूसरा जो पॉइंट है वो है पेमेंट स्टेटस को लेकर के। यहाँ पे पेमेंट स्टेटस आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, उसमें इनकम्प्लीट का ऑप्शंस नहीं आना चाहिए। अगर आपकी पेमेंट इनकम्प्लीट है तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए पेमेंट वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे इसकी पेमेंट हो चुकी है तो यहाँ पे लिखा रहा है you have already pay the fees, कि जो फीस है वो हमने ऑलरेडी पे कर रखी है। अगर किसी की पेंडिंग में होगी तो ऑनलाइन ऑफलाइन आपको ऑप्शंस दिख जाएंगे, वहां से जाकर के आप अपनी जो फीस है उसको पे कर सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट स्टेटस भी आपका चेक कर सकते हैं अगर आपने पेमेंट कर रखी है, ठीक है। ये जो ट्रांजैक्शन स्टेटस है वो सक्सेस दिखाएगा, ठीक है दोस्तों। ये कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन थी जो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। दोस्तों वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना। कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.